हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में ना मैं आपको एक बहुत अच्छा सा best of best out of the waste बताने जा रही हूँ। यहाँ पे ना मैंने एक सूप लिया है, सूपा बोलते हैं या सूप बोलते हैं, आप जो भी बोलते हैं इसे। तो यहाँ पे ना बहुत पुराना सा एक मेरे पास सूपा रखा हुआ था जो टूट भी गया था, तो मैंने प्लास्टर ऑफ पेरिस लिया है और साइड साइड में जहाँ पे भी टूटा हुआ है ना वहाँ पे उसे आप देख रहे हैं वाइट वाइट, मैंने वहाँ पे उसे पेस्ट कर दिया था। ड्राई होने के बाद अब मैं इस पे ना ऑयल पेंट कर रही हूँ, ताकि ये बहुत पुराना है तो इसको एक अच्छा स्ट्रेंथ भी मिल जाए और इसकी लुक भी अच्छी हो जाए। तो ये मैं अपने पूरा ना ऑयल पेंट से इसको पहले कलर कर देना है। अगर आपके पास ऐसे कोई से भी सूप सुपर सॉरी सुपर रखा हुआ है ना, तो आप उसे जहाँ पे भी टूटा हो उसे बांध ले रस्सी से, फेंके नहीं, उस पर आप बहुत अच्छे से क्राफ्ट बना सकते हैं। बहुत अच्छे से home decor, बालकनी डेकोर का क्राफ्ट तैयार कर सकते हैं। तो अब यहाँ पे ये मैंने पूरा पेंट कर लिया है। उसके बाद मैंने ना यहाँ पे warli art बनाना, जैसे आपने थंबनेल में देखा होगा, यहाँ पे मुझे warli art बनाना है। तो मैंने एक स्क्वायर बनाया है और कुछ पेंसिल से है डिज़ाइन बनाए हैं। तो यहाँ पे मैं आपको बताती हूँ कि warli art जो होता है ना, बेसिकली मैं छत्तीसगढ़ से बिलोंग करती हूँ और हमारे यहाँ पे ये आ, फेमस आर्ट है यहाँ का आ, warli art. तो इस पे जो ट्राइबल लोग होते हैं ना, उनकी जो भी उनका कल्चर होता है, उनकी लाइफस्टाइल होती है, जैसे वो खाते हैं रहते हैं, वो सारी चीज़ें ना इस पेंटिंग में मोस्टली दिखा दिखाते हैं सब। तो इसको बनाना ना बहुत इजी है, मैं आपको बना के दिखा रही हूँ। आप ऐसे ही अलग-अलग डिज़ाइन और बना सकते हैं। अगर आपको नेट पे सर्च करना है तो आप और सिंपल डिज़ाइन भी सर्च कर सकते हैं। सिर्फ यहाँ पे हमें जैसे ट्रायंगल ट्रायंगल से ही पूरी उनकी बॉडी बनानी होती है। एक सर्कल हेड के लिए बना दिया, फिर एक ट्रायंगल बनाया अपर बॉडी के लिए, फिर यहाँ पे एक ट्रायंगल बनाया लोअर बॉडी के लिए। फिर इनके ना क्या, ये बहुत easy painting होती है, इसमें आपको ना बहुत ज़्यादा डिटेलिंग करनी नहीं होती, तो इसे कोई भी बहुत ही आसान से बना सकता है। कोई भी छोटा हो बड़ा हो, जिसको बहुत ज़्यादा पेंटिंग नहीं भी आती हो ना, वो भी बहुत ईजिली इसे घर पे बना सकता है। तो यहाँ पे तो फ़िलहाल मैं एक्रेलिक कलर से कर रही हूँ, आपकी चॉइस है, आप एक्रेलिक से करें या फैब्रिक कलर से करें, बट अगर फैब्रिक से कर रहे हैं तो फिर ज़्यादा वॉश या पानी में ना हो, आप ये इसका ध्यान रखें। पानी वानी पड़ने से ये कलर ख़राब हो जाते हैं। फ़िलहाल तो मैं एक्रेलिक से कर रही हूँ, इसके ऊपर बाद में मुझे ऑयल पेंट करना है, क्योंकि एक रफली एक स्केच बना रही हूँ, तो क्योंकि मुझे ये परमानेंट चाहिए इसलिए मैं ऑयल पेंट का यूज़ करूँगी सारी चीज़ों के लिए। तो आप देख सकते हैं पतले पतले मैंने इसके पैर बना दिए। अब सेम उसी प्रोसेस से हमें इसे हाथ भी बनाने हैं। तो ये एक लाइन स्ट्रेटली, और एक लाइन और स्ट्रेट लेनी है और छोटी सी मतलब जो है ना उसके हाथ होते हैं ना, बस वो बनानी है, बहुत ज़्यादा डिले डिटेलिंग नहीं करनी है इस पर। अब मुझे यहाँ पे एक आ, आ, क्या बोलते हैं उसे, एक जो तो यहाँ पे ना मुझे एक इंस्ट्रूमेंट बनाना है, तो मैं यहाँ पे एक इंस्ट्रूमेंट बना रही हूँ। मुझे थोड़ा डांसिंग जो पैटर्न होता है ना, मैं यहाँ पे वो बना रही हूँ। तो एक दो फिगर डांस कर रहे हैं और दो के हाथ में इंस्ट्रूमेंट है, ऐसा मुझे यहाँ पे पेंटिंग बनाना है। तो आप ये देख सकते हैं मैंने वो एक इंस्ट्रूमेंट बना दिया है। तो पहले अगर आप बिगनर हैं तो एक रफली पेंसिल से स्केच बना लीजिए। मैंने भी यहाँ पे स्केच में हल्का हल्का पेंसिल का यूज़ किया हुआ है, क्योंकि इतने बड़े फ्रेम में ना थोड़ा बनाना दिक्कत होता है, इसलिए आप भी ऐसे पेंसिल से बना लें और जो जो डिज़ाइन बनाने हैं आप यहाँ पे बना लें, सेम ऐसे ही पैटर्न यूज़ करके उसके हाथ पैर ऐसे ही। और ये मैंने एक तो बना लिया है, अब मुझे बाकी भी बनाने हैं तो मैं आपको वो बना के दिखाती हूँ। मैंने यहाँ पे ऑयल पेंट का यूज़ ना इसलिए और किया है क्योंकि ना वो बहुत ज़्यादा ब्राइट कलर्स होते हैं तो और वो परमानेंट होते हैं, क्योंकि ये सूखने के बाद ना एक्रेलिक और फैब्रिक थोड़े से डल हो जाते हैं इतने इस टाइप के ऑयल पेंट के ऊपर अगर आप काम कर रहे हैं तो। तो अब चलिए यहाँ पे दूसरा फिगर भी मैं बनाना स्टार्ट करती हूँ। एक सर ओवल बनाना है, सर्कल नहीं बनाना, और एक छोटी सी लाइन और अगेन एक ट्रायंगल बनाना है। अगर आप पोस्चर थोड़ा झुका हुआ बनाना चाहते हैं तो उस तरफ थोड़ा स्लांट करके वो डिज़ाइन बनाएं। तो ये थोड़ा सा इधर झुका हुआ मैं बना रही हूँ, इसलिए ये थोड़ा तिरछा रखा है मैंने। और ये है नीचे का पोर्शन, दोनों लाइन हमने बना लिया। अब दोनों को आपस में ऐसे जोड़ देना है और बस यहाँ पे इसके पतले पतले अगेन पैर बनाने हैं। ये पेंटिंग ना बहुत ही इजी होती है और बहुत जल्दी बनती है, इसलिए मुझे ये बहुत अच्छी लगती है। आपको अगर आपने मेरा एक वीडियो नहीं देखा हो तो warli art पे मैंने एक बहुत बड़ा सा वीडियो बनाया हुआ है, वॉल पेंटिंग, वो बहुत ही सुंदर है, आप प्लीज़ जाके ज़रूर देखिएगा। मैं लिंक इसके नीचे ज़रूर शेयर कर दूँगी। आई थिंक अभी तक की वो मेरी बेस्ट पेंटिंग है, आप ज़रूर चेकआउट करिएगा उसे। ये तो जस्ट मैं एक बिगनर्स जो होते हैं ना उनके लिए बता रही हूँ कि warli painting मुझे बहुत सारे लोगों ने पूछा था कैसे बनाना है, तो ये बहुत सिंपल सा तरीका है, तो आप ये ज़रूर ट्राई करिएगा। तो आप ये किसी भी फ्रेम पे बना सकते हैं। अगर आपके पास ना ऐसे सूप नहीं है या सूपा नहीं है ना, तो कोई भी पुरानी जो बड़ी प्लेट्स होती है ना प्लास्टिक की, सॉरी जो फाइबर की प्लेट्स होती हैं, आप उसको भी पूरा एक ब्लैक कलर कर दीजिए और फिर उस पर भी आप ऐसे डिज़ाइन बना सकते हैं, उसको भी वॉल पे लगा सकते हैं। बहुत तरीक़ों से आप, आप कार्डबोर्ड में फ्रेम करके लगा सकते हैं। अब ये देखिए मैंने यहाँ पे ना फिगर्स बना लिए हैं और एक बॉर्डर बना लिया है। बॉर्डर बहुत ज़रूरी है। तो अब बारी है इसको कलर करने की, तो आप अपने मनपसंद जो भी कलर हैं, इसे कलरफुल ये बहुत होते हैं, तो आप अपने हिसाब से कलर चॉइस कर लीजिएगा। मैंने यहाँ पे ब्लू और रेड और येलो का ज़्यादा यूज़ किया है कि अभी फ़िलहाल मेरे पास ऑयल पेंट में इतने ही कलर रखे थे। तो ये दो टाइप से बनते हैं, एक ब्लैक एंड वाइट होता है और एक कलरफुल होता है। तो मैंने जो पहले बनाया था एक बड़े फ्रेम पे, वो मैंने ब्लैक एंड वाइट रखा था warli art, और ये थोड़ा मैं कलरफुल बना रही हूँ क्योंकि ये पूरा बैकग्राउंड ब्लैक है, तो थोड़ा अगर हम कलरफुल बनाते हैं ना तो बहुत अच्छे से हाईलाइट होगा। तो अब ये देख सकते हैं यहाँ पे किसी के अपर बॉडी में मैंने ब्लू किया है, किसी के लोअर बॉडी में किया है। ऐसे मैं चारों पे कहीं कहीं पे ब्लू कलर कर लूँगी, उसके बाद फिर जो भी दूसरे कलर्स हैं वो कर लूँगी। आप ये ज़रूर ट्राई करिएगा। आप चाहे तो मग में भी बना सकते हैं, जो पुराने मग होते हैं ना, कॉफ़ी मग, उस पर आप कलर कर लीजिए एक कोट, उसके बाद ऐसे पूरे पेंटिंग बना सकते हैं, बहुत सुंदर लगते हैं। आप गिफ्ट कर सकते हैं ऐसी चीज़ें बना के। मैं बहुत सारे तरीके हैं आप कहाँ कहाँ बना सकते हैं, इसे मैं ज़रूर शेयर करूँगी आपके साथ। अभी तो फ़िलहाल दो तीन जस्ट आइडिया दे रही हूँ मैं। आ, अगर आपके पास आ, जैसे ना पेंट की बाल्टी होती है ना, आ, आ, क्या बोलते हैं, एशियन पेंट की बाल्टी, आप उसे कॉर्नर टेबल बनाना चाहते हैं, कॉर्नर पे रखना चाहते हैं, तो उसको भी पूरा आप कलर कर लीजिए ऑयल पेंट से और उस पर भी इस टाइप की डिज़ाइन बनाइए, उसके ऊपर फिर पौधे रख सकते हैं, तो वो साइड टेबल आपका भी हो जाएगा और बहुत सुंदर लगते हैं। ऐसे मैंने बनाए हैं, मैं ज़रूर शेयर करूँगी आपसे वो वीडियो। फ़िलहाल तो मेरे पास नहीं है, मैं कोशिश करूँगी मैं दूसरे ज़रूर बनाऊँ वीडियो। अब यहाँ पे नीचे में मैंने येलो कलर लिया है और येलो कलर से इसका लोअर पोर्शन कलर कर देती हूँ। अब देख सकते हैं इसके कलर ना बहुत ब्राइट होते हैं ऑयल कलर के, बट प्रॉब्लम है कि सूखने में ये टाइम लेते हैं, बट अच्छे लगते हैं और बहुत लंबे चलते हैं ये। इनको आप वॉश भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती है। ये हमारा नीचे का पोर्शन भी हो गया कलर। अब ये ऊपर का पोर्शन भी कर देते हैं। अगर आप चाहते हैं तो सारे फिगर्स को डिफरेंट डिफरेंट कलर में कर सकते हैं। मोस्टली इनमें यूज़ होता है orange, red, yellow, blue, green, जो ब्राइट ब्राइट कलर्स होते हैं ना, वो कलर ज़्यादा यूज़ होते हैं इसमें। फिर बाद में हम डिटेलिंग के लिए ब्लैक कलर का यूज़ करेंगे। अगर आप चाहते हैं तो थ्री डी कोन्स होते हैं, वो भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे मैं आपसे हमेशा बोलती हूँ ना कि थ्री डी कोन मैं चीज़ें बनाती हूँ भर के। तो अब यहाँ पे आप देखिए मैंने सारे फिगर्स कर लिए हैं और बॉर्डर था वो भी मैंने येलो कर लिया है।
और थोड़ा इसे डार्क डार्क करने के लिए मैंने दो तीन कोट और किया है ताकि अच्छे से वाइट का कलर उभर के आए। तो अब हमें ना ये जो येलो वाला बॉर्डर है ना उसके नीचे कुछ डिज़ाइंस बनाने में आपको बना के दिखाती हूँ कि आ, किस टाइप के डिज़ाइन हम इस पर यूज़ करते हैं। ये आप देख सकते हैं। ये मैंने थोड़ा ना जो ट्रेडिशनल डिज़ाइन होते हैं ना डॉट्स के और जिगजैग के, वो आप सारे डिज़ाइंस बॉर्डर में बना सकते हैं। चाहे तो सूपा के जो साइड साइड का पोर्शन है पूरा उस पर भी बना सकते हैं। अब ये जो फिगर्स है ना, हमको फिगर्स को हाईलाइट करना है। तो हाईलाइट करने के लिए मैंने यहाँ पे ब्लैक कलर लिया हुआ है। अब हमें इन फिगर के अंदर ना डिज़ाइन बनाने हैं, तो मैं आपको अभी बना के दिखाती हूँ किस टाइप के डिज़ाइन बनाने हैं। नॉर्मली जैसे हम मेहंदी वहंदी में डिज़ाइन लगाते हैं ना अपने बारीक बारीक, हमको सेम उसी टाइप डिज़ाइन इस पे बनाना है। चाहे तो आप डॉट्स कर लें, जैसे अभी हमने बॉर्डर पे बनाया ना, बस एज it is design आप चाहे तो छोटे छोटे इस पर डाल सकते हैं। ये थोड़े से हाईलाइट हो जाते हैं उसे और बहुत अच्छे लगते हैं। तो मैं आपको यहाँ पे बना के दिखाती हूँ एक फिगर में, फिर आप ऐसे सारे फिगर्स में बना सकते हैं। और मैं यहाँ ब्लैक से इसलिए कर रही हूँ ताकि ये अच्छे से हाईलाइट हो। अगर आपका फिगर आपने पूरा ब्लैक रखा है तो आप ये वाइट से करिएगा तो वो बहुत अच्छे से उभर के आता है। तो यहाँ पे नीचे थोड़ी सी और डिटेलिंग कर देते हैं। चाहे तो आप दो तीन लाइंस भी बना सकते हैं, वो भी बहुत अच्छे लगते हैं। और हाँ, ये जो गर्ल्स होती हैं ना, उसके लिए आप जो जूड़े में जैसे होता है ना हम बन बनाते हैं, तो ये इस टाइप की डिटेलिंग ज़रूर करिएगा। जैसे फ्लावर्स लगे हैं उसके बालों में या कुछ, तो वो बहुत अच्छे लगते हैं। और मेल और फीमेल का वो डिफरेंस समझ में आता है। उसका जूड़ा बनाना बहुत ज़रूरी है क्योंकि मेल और फीमेल के लिए वही डिफरेंस होता है, बाकी फिगर तो सारे सेम ही होते हैं। तो ये मैंने ऊपर में थोड़ा सा ये डिज़ाइन कर दिया है। और ये जो लड़की मैंने बनाई है उसके नीचे ड्रेस पे भी थोड़ा डिज़ाइन और बना देते हैं। जो सेम मैंने मेल के अपर बॉडी पे बनाया ना, सेम डिज़ाइन ही मैं नीचे भी बना रही हूँ, बस कुछ लाइंस और डॉट्स। तो ऐसे ही मैं चारों फिगर पे बना लूँगी। यहाँ पे आप बारीक वाली ब्रश जो होती है ना उसका यूज़ करिएगा, तो जितनी जितनी बारीक डिज़ाइन बने उतना अच्छा लगता है ये। और यहाँ पे भी थोड़े फ्लावर्स जैसा, तो ये कंप्लीट हो गया। अब ऐसे ही दोनों पे आप बना लीजिए।
जो इंस्ट्रूमेंट बनाए हैं, इंस्ट्रूमेंट पे भी आप थोड़ा थोड़ा डेकोरेशन कर सकते हैं, चाहे तो कलर कर सकते हैं, आपकी चॉइस है, पूरा वाइट भी कर सकते हैं, या ऐसा जैसे मैं ब्लैक कर रही हूँ ना, इस टाइप का ब्लैक डिज़ाइन भी बना सकते हैं उस पर। बहुत जल्दी बन जाते हैं ऐसे इस टाइप की जो पेंटिंग होती है ना, बहुत जल्दी बनती है और बहुत अच्छे लगते हैं ऐसे देखने में। आप इसे कहीं पे भी, आजकल तो लोग बालकनी डेकोर करते हैं और अपना रूम ट्रेडिशनल घर डेकोर करते हैं, तो ये सारी चीज़ें आप यूज़ कर, जो पुरानी पुरानी चीज़ें होती हैं ना, उस पर पुरानी पेंटिंग्स आप बना बना के उस पर लगा सकते हैं, बहुत अच्छे लगते हैं वो। अब देखिए बातों बातों में तो ये सारा कुछ हो ही गया। ये मैंने इसका अपर पोर्शन भी कर दिया है और इसके थोड़े से बन पे भी कर लेते हैं। तो ये भी अब पूरा कंप्लीट हो गया है। अब ये पूरा हो गया ऑलमोस्ट, शायद मैंने सब पे कर दिया है। हाँ, तो अभी ये आप देख सकते हैं, पास से मैं थोड़ा सा दिखाती हूँ आपको। ये इस जिस टाइप का डिज़ाइन दिख रहा है ना, और मैंने कहीं कहीं पे ना ऑरेंज भी किया हुआ है क्योंकि ये थोड़ा सा मुझे और कुछ कलरफुल चाहिए था, इसलिए आप इस पे अपने हिसाब से कलर कर सकते हैं, कोई बाउंडेशन नहीं है कलर और डिज़ाइंस की, फिगर बस ऐसे होनी चाहिए बस। और बॉर्डर पे आप है ना अपने हिसाब से जितना ट्रेडिशनल बॉर्डर कर सकते हैं उतना कर लीजिए, बहुत अच्छे लगते हैं। ये सूप के साइड साइड में भी आप बना लेंगे डिज़ाइन तो भी बहुत अच्छे लगते हैं। अब मैं आपको ये पूरा ही दिखाती हूँ, इसका लुक कुछ ऐसा आ रहा है और आपने थंबनेल में देखा ही होगा जैसे मैंने बालकनी में इसे लगा के रखा है। तो आप ऐसे कहीं पे भी इसे डेकोरेशन कर सकते हैं, बहुत सुंदर लगते हैं। बताइएगा ज़रूर आपको कैसी लगी ये मेरी पेंटिंग। मैंने जस्ट ट्राई किया कि मैं सिखा सकूँ, बिगनर्स अगर हैं तो बहुत लोगों ने पूछा था कैसे बनाएं, तो ये बहुत इजी सा एक तरीका बताया मैंने कि आप सीख सकें। सो वो मेरा जो वीडियो है वो आप ज़रूर देखिएगा, वो बहुत ही सुंदर है और उससे आपको डिज़ाइंस भी बहुत सारे मिल जाएंगे, तो मैं लिंक दे दूँगी। और ज़रूर बताइएगा मुझे आपको ये वीडियो कैसा लगा, कि आपको इस टाइप की अगर वीडियोस पेंटिंग्स की और देखनी होगी तो मैं पेंटिंग्स के भी वीडियो शेयर करूँगी। अभी ना एग्जैक्टली मुझे समझ में नहीं आता कि मुझे किस टाइप की चीज़ें शेयर करनी चाहिए, पेंटिंग करनी चाहिए या home decor की चीज़ें करनी चाहिए या प्लांट्स की करनी चाहिए। तो आप लोग प्लीज़ मुझे सजेस्ट करें, आपको जिस टाइप की वीडियोस देखने होंगे ना मैं उस टाइप की वीडियोस बनाऊंगी। तो ये पास से और आपको दिखा देती हूँ।
मैंने इसके इंस्ट्रूमेंट में ना ब्राउन कर दिया है क्योंकि मुझे कुछ कलर था नहीं मेरे पास और सो मैंने इसको ब्राउन कर दिया है। तो क्योंकि वाइट से ना बहुत ज़्यादा वाइट वाइट हो रहा था। सो होप ये वीडियो पसंद।